Hello everyone, welcome back to Kritika Bsc classes. So today talking about the cell biology question practice series. हमने एक शॉर्ट वीडियो में बताया था कि हम प्रैक्टिस सीरीज जल्दी एक प्रैक्टिस सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि आपके सेल बायो पे होगा। सेल बायो में जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं जिसमें कि आपका सेल बायो से क्वेश्चंस पूछा जाए, चाहे नीट हो चाहे बीएससी हो एमएससी हो, सेल बायो से जहाँ क्वेश्चंस ये एनसीईआरटी से है तो इससे क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा पूछते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप हमारे Telegram Group पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर वहाँ से हमें ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यूज होते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम सेल बायो ये एनसीईआरटी से एनसीईआरटी के हैं जिससे कि क्वेश्चंस यहाँ पे अगर हम सेल की बात करें, सेल के डिफिनीशंस की बात करें तो cell is the fundamental structure and the functional unit of all living organism होते हैं। सेल बायो की सेल बायो के डिफिनीशंस अगर देखा जाए तो fundamental structure and the functional, अगर आप बायो के स्टूडेंट हैं तो इतना तो आपको पता ही होगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है Antony van Leeuwenhoek first on the describe a living cells. Antony पूछा जाता है लिविंग सेल्स को पहले सबसे पहले किसने डिस्क्राइब किया था, तो वो एंटोनी वॉन लुवेनहॉक थे। And the Robert Brown discovered the nucleus, जो रॉबर्ट ब्राउन थे ब्राउन थे उन्होंने डिस्कवर की then nucleus को। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है Schleiden and Schwann together the formulated the cell theory. ये क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जाते हैं कि सेल थ्योरी को किसने डिस्कवर किया था, तो स्लाइडेन एंड स्वान ने। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा omnis cellula e cellula was the explained by. यहाँ पे जो ओमनी सेलुला ई सेलुला उसको किसने एक्सप्लेन किया था, तो वो रुडोल्फ विर्चो होते। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है cell cell that have the membranes bound nucleus और the called eukaryotic whereas the cells that lack a nucleus are called the prokaryotic. यहाँ पे जो सेल होता है उसकी जो मेम्ब्रेन्स बाउंड न्यूक्लियस होता है वो कॉल्ड यूकैरियोटिक में होता है, वहीं पे जो लैक ऑफ न्यूक्लियस होता है वो then prokaryotic में होता है। मेम्ब्रेन्स बाउंड न्यूक्लियस जो होता है वो यूकैरियोटिक में होता है एंड जो lack of lack a nucleus होता है कॉल्ड द प्रोकैरियोटिक में होता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा राइबोसोम्स और non membrane non membranes bound cell organelles found in all cells. यहाँ पे जो राइबोसोम्स होते हैं then non membranes bound cell होते हैं and then all cell organelles found in the all cell, जितने भी ऑल सेल्स होते हैं उसमें सेल नॉन मेम्ब्रेन्स होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है the smallest cell in the mycoplasma zero point three zero point three mu in length. जो यहाँ पे क्वेश्चंस काफ़ी पूछा जाता है कि सबसे छोटा जो uh, सबसे स्मॉलेस्ट सेल कौन सा होता है, तो वो माइकोप्लाज्मा होता है जिसकी जो लेंथ होती है जीरो पॉइंट थ्री म्यू की लेंथ होती है। और यहीं पे जो अगर लार्जेस्ट सेल बात करें ह्यूमन सेल्स के, ह्यूमन बॉडी में जो लार्जेस्ट सेल होता है वो नर्व सेल होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है the four basic shape of bacteria और बैसिलस। यहाँ पे जो अगर, अगर हम बेसिक शेप की बात करें बैक्टीरिया में तो वो फोर बेसिक जो होता है वो बैक्टीरिया ऑन द बैसिलस जो कि रॉड लाइक होता है, कोकस यानी स्फेरिकल्स होता है, विब्रो यानी कॉमन शेप्ड होता है एंड द स्फेरिलम होता है जो कि आपका स्पाइरल होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारे atypical eukaryotic cells is the ten से टेन टू ट्वेंटी you mu होता है and the size of virus zero point zero two and zero point two mu होता है। यहाँ पे यूकैरियोटिक सेल्स की जो साइज होती है वो टेन से ट्वेंटी म्यू होती है, वहीं वायरस की साइज की बात करें तो वो जीरो पॉइंट जीरो टू से जीरो पॉइंट टू म्यू होती है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा many bacteria have small circular DNA in addition to genomic DNA and is called the plasmid. जो जितने भी बैक्टीरिया होते हैं उनकी जो small circular DNA and the addition the genomic DNA is called as the plasmid, plasmid में होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा in bacteria the infolding of cell membrane is called the mesosome which is the characteristic of prokaryote. यहाँ पे हमने जितने भी रेड मार्क किए हैं वो सब इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा the cell envelope of the prokaryotic cells consist of the three layers. यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि प्रोकैरियोटिक सेल्स कौन सी थ्री लेयर्स को कंसिस्ट करता है, तो देन यहाँ पे जो थ्री लेयर्स होती हैं प्रोकैरियोटिक सेल्स में जो सेल इन्वॉल्व करता है, सेल इन्वॉल्व किया रहता है इसको प्रोकैरियोटिक सेल्स में, तो वो थ्री लेयर्स जो होती हैं वो हमारा ग्लाइकोकैलेक्स होता है, cell wall and the plasma membranes होती हैं। जो यहाँ पे प्रोकैरियोटिक सेल्स में सेल इन्वॉल्व करता है इनकी three layers glycocalyx, cell wall and the plasma membranes. Okay, next point है हमारा in some prokaryotic glycocalyx could be the loose sheet and and call the slime slime layers and called the sometime it may the things and tough tough called the capsules. यहाँ पे जो सम एक प्रोकैरियोटिक सेल्स में जो ग्लाइकोसिक्स कुड भी उनकी जो लूज सीथ होती है या फिर स्लाइम लेयर होती है या जो इनकी तो वो things and the tough called the capsule होती है, तो ये हमारा था। ओके, यहाँ पे ये इसकी जो प्रोकैरियोटिक होती है ग्लाइकोकैलेक्स में ये काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछा जाता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा in bacteria cell wall determines the shape of shape of cell in the provided structural support. जो जितने भी बैक्टीरिया होते हैं इनमें जो सेल वॉल होती है in bacteria in the cell wall determine the इनकी जो शेप होती है cell in the provided structure support, जो इनकी स्ट्रक्चर को सपोर्ट करती है इनकी शेप। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है in cyanobacteria the membranous extension in the cytoplasm called the chromatophores contain the pigment. यहाँ पे जो साइनोबैक्टीरिया जो साइनोबैक्टीरिया होता है then the membranes in the extension in the called the chromatophores contain pigment. Okay, नेक्स्ट पॉइंट है motile bacteria have thin filamentous extensions from their cell wall is called the flagella होता है। फैजला ये क्वेश्चंस काफ़ी पूछा जाता है, जो हमने रेड जितने भी रेड मार्क किए ना इसको स्किप मत कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पे which is the composed of three part होते हैं। यहाँ पे filament, hook and the basal body होते हैं, जो कि मोटाइल बैक्टीरिया फिलामेंटस एक्सटेंस करता है, देन जो फैजला में होता है। वहीं पे अगर जो कंपोस्ट थ्री पार्ट वो कंपोस्ट करता है तो वो आपका फिलामेंट्स होता है, हुक होता है एंड द वेसल बॉडी होता है। In which the filaments in the longest portions in the extend from the cell surface to the outside. यहाँ पे जो फिलामेंटस होती है उनकी जो एक लॉन्गेस्ट पोर्शंस होती है, यहाँ पे आप डायग्राम दे, देखेंगे तो आपको समझ में extend from the cell surface in the outside होती है, जिसमें कि filaments, hook and the basal body होती है। नेक्स्ट पॉइंट है surface structure present in the bacteria और the flagella, pili and the fimbriae. यहाँ पे फिम्ब्रिंग में होता है, यहाँ पे इनकी सेल सरफेस होती है कि जो बैक्टीरिया में होता है, फैजला में होता है, पीली में होता है एंड the फिम्ब्रिंग में होता है, फिम्ब्रिंग में होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा ribosomes are about 50 nm by the 20 nm in the size size and और the made up of the two sub unit होता है। जो राइबोसोम्स में होता है वो 50, इससे काफ़ी क्वेश्चंस पूछा जाता है कि प्रोकैरियोटिक में कितने सब यूनिट्स, कितने राइबोसोम्स पाए जाते हैं एंड यूकैरियोटिक में कितने होते हैं। तो यहाँ पे जो यहाँ पे टू सब यूनिट जो होते हैं, प्रोकैरियोटिक बात करें तो प्रोकैरियोटिक में हैव सेवेंटी एस राइबोसोम्स होते हैं, जो कि जिसकी सब यूनिट की बात करें तो वो fifty S plus and thirty S की सब यूनिट होता है। वहीं वेयर एज यूकैरियोटिक की बात करें तो यूकैरियोटिक में आपका एटी एस राइबोसोम्स होता है, जो कि इसकी जो सब यूनिट होती है वो sixty plus sixty S plus the forty S sub unit होती है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सेवरल राइबोसोम्स में attach to a single mRNA and from the chain called in the polyribosomes या पॉलीसोम्स में होते हैं। यहाँ पे एक जो सेवरल राइबोसोम्स होता है जो एक सिंगल एमआरएनए, यहाँ पे सिंगल एमआरएनए से अटैच होता है, इनकी एक चैन होती है। जो सिंगल एमआरएनए होता है इसकी एक, एक सिंपल सी इसकी एक चैन होती है जो कि पॉलीराइबोसोम्स एंड द पॉलीसोम्स की होती है एमआरएनए में, सिंगल्स एमआरएनए में जो कि सेवरल राइबोसोम्स को अटैच करता है। नेक्स्ट पॉइंट है reverse material in the prokaryotic cells और the storage in cytoplasm in the form of enclosing body. जो रिवर्स मटेरियल होती है प्रोकैरियोटिक सेल्स में जो स्टोर करती है साइटोप्लाज्म में उनकी इंक्लोसिव बॉडी के लिए जो साइटोप्लाज्म में होता है, देन प्रोकैरियोटिक सेल्स में होता है उनकी रिवर्स। यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट है हमारा the cell membrane is the composed of lipid that in the arrange in a bilayers होते हैं। जो जो लिपिड Lipid that और the arrange in bilayers को जो होता है वो cell membranes in the composed करता है। The membranes also the contain protein and carbohydrate को जो इसके मेम्ब्रेन्स जो प्रोटीन कंटेन हो कंटेन करता है प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट को, then the cell membranes lipid the arrange. Next point है हमारा in humans the membranes of the erythrocyte has approximately 52% protein and the 40% lipid होता है। यहाँ पे एरिथ्रोसाइट की बात करें तो यहाँ पे प्रोटीन और लिपिड, प्रोटीन जो होता है वो आपका 52% होता है एंड द 40% जो होता है आपका लिपिड होता है इनके मेम्ब्रेन्स ऑफ एरिथ्रोसाइट में। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा according to the fluid mosaic model. ये क्वेश्चंस काफ़ी पूछा जाता है कि फ्लूइड मॉडल मॉडल को किसने डिस्कवर किया था और किस कौन से सेंस में किया था या फिर इनकी इनकी जो फंक्शन क्या होते हैं। तो according to the fluid mosaic model the quasi fluid nature in the lipid enables later in the movement of protein within the overall bilayers होते हैं। ओके, इनकी जो प्रोटीन की with in protein with proteins होती है जो कि ओवरऑल लेयर होता है। The model was given by the Singer and Nichols Nicolson in the 1972 में। सिंगर एंड निकोलसन ने एटी 1972 में fluid mosaic model को डिस्कवर किया था। Then the according to the fluid mosaic model. Okay, next point है हमारा movement of water by the diffusion across plasma membrane is called the osmosis. अगर यहाँ पे हम water by diffusion water by diffusion the across the plasma membrane call the osmosis, इनकी जो मूवमेंट होती है वाटर बाय द डिफ्यूजन की, then the plasma membrane is called the osmosis. Okay, next point है Na प्लस मतलब सोडियम प्लस की जो पॉजिटिव चार्ज है, एन के प्लस यानी potassium pump in the an example. ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनके Na plus Na plus और के प्लस की एग्जांपल क्या होता है या फिर एक्टिव ट्रांसपोर्ट क्या होता है। एक्टिव ट्रांसपोर्ट दे देता है कि एक्टिव ट्रांसपोर्ट का एक्टिव ट्रांसपोर्ट किसका क्या है, इसका डिस्क कैसे कर रहा है। तो यहाँ पे जो Na प्लस और के प्लस जो पंप इन एग्जाम्पल होता है वो एक्टिव ट्रांसपोर्ट का होता है। ओके, तो इसे भूलिएगा मत। नेक्स्ट पॉइंट है the primary cell wall of a plant cell is the capable of growth and secondary cell wall is the form in the on inner toward the membrane side of the cells. जो प्राइमरी मेम्ब्रेन्स होते हैं सेल वॉल द जो प्लांट सेल्स में उनकी ग्रोथ और सेकेंडरी सेल वॉल होती है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा the middle lamella is a layer chiefly made of the calcium pectate which glues the neighbouring cells together. The plasmodesmata connect the cytoplasm of the of the neighbouring cells. जो यहाँ पे जो मिडिल लैमेला की लेयर्स होती है वो कैल्शियम पैक्टेट की होती है। Neighbouring cells together the plasmodesmata connect the cytoplasm of the neighbouring cells होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है जो हमारा The endomembrane system include, endomembrane system किसको इंक्लूड करता है? तो वो then endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosomes and the vacuoles को इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम इंक्लूड करता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा the endoplasmic reticulum bearing ribosomes on their surface is called the R E R, मतलब रफ एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम। जो एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम होता है बियरिंग जो राइबोसोम्स को उनकी सरफेस सरफेस होती है वो आर ई आर यानी रफ एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम होती है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा the S E R is the major site of synthesize of lipid. Lipid की पूछा जाता है कि लिपिड की जो सिंथेसाइज होती है उसकी मेजर साइट क्या होती है, तो उसकी मेजर साइट होती है वो एस ई आर यानी स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम होती है। ये क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा पूछा जाए, आपका नीट हो तो इसे भूलेगा। जो लिपिड की सिंथेसाइज होती है उसकी जो मेजर साइट होती है वो एस ई आर यानी स्मूथ स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम होती है। ओके, आई होप आपको वीडियो पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में हम इसके पार्ट टू के बारे में डिस्कस करें। Cell biology की हमने आ, स, स, उसकी बेसिक चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश की जिससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, तो थैंक्स फॉर द वॉचिंग.